पच्छी आगणी जरूरिया तो है से बीज शरस आब दी जरूरिया तो कोई पन पाक माटे जरूरी रहस्ची वनस्पती पाणी कहा अंग द्वारा मेडवेची सेमास्यमा उप्योग्मा लेती हासे मनस्पती हाँ बोलो जी खरक बणाे जमीन hopping थे सीवाई पूजा बोलो जी पानी पानी नी जरूरिया दे चे त्या बार गॉतं भाय बोलो जी खातर खातर त्यार पच्छी आगणी जरूरी यात है से बीज शरस आबधी जरूरी यातो कोई पन पाक माटे जरूरी रहस्ची वनस्पती पाणी कहा अंग द्वारा मेडवेची वनस्पती पाणी वापरे छे तो कई कई जगी वनस्पती पाणी नो उपयोग करे छे फड, फूर, बीज नो विकास, बीज ना अंकूरण माटे, पाणी माँ ओगडेल शारो ना वहन माटे, थंडिक के गर्मिथी रक्षण माटे, के मूर द्वारा पाणी वनस्पदी पोताना शरीर माँ दाखल करे छे, ए जमीन माँ थी लए छे पाणी, पण ए जमीन ना ज्या त्या शुदी मूर छे, त्या शुदी नू पाणी धिमे धिमे पूरू थाई गयू, धिमे धिमे पूरू थाई गयू, अर्थवा तो ए जमीन ना तड नीचे पहुंची गया, तो तेवा समाए पाणी क्या थी मेड़ाउशे? आपने पोते तेने पाणी आपी शुदू, आ माटे तमें कली पद्धती करो छू, शू करी ने आपने पाणी पहुंचाड़िये थी, आवसल मैं बुलो जे, सिंचाई पद्धती, अथ्वा तो जेने आपने साधी भास आमाँ पी अत कहिए थी, पाणी आपवानी पद्ध तो आजे आपने एज पद्धती ओविशे सिखेशू, जे पद्धती नुँ नाम छे, स्पाक उत्पादेन माँ सेंचाई नी पद्धती, आपने आ टोपिक नी अंदर बे पद्धती नो अभ्यास करीशू, एक छे परंपराग, त्याने बीजी छे आधुनिक पद्धती, एनो अभ्यास करीशू, सरुवात थे यहसे खेती नी त्यारे कोई बोर्वेल के उखातू, नाई, तो त्ये समय जे पानी नी जे बार मोकलवानी पद्धती छे, तो एक पहला आपने जानी लेए के सिंचाई आपने कया कया स्त्रोत माथी मेड़ा भी है छे, आथवा तो त्यारपची माथी मेड़ा भी है, थरां, थ्यारपची नदी माथी मेड़ा भी है छे, आथी जिवा भूलोभी है, बिलोबीन यहीं, डेम माथी डेम माथी चेक डेम माथी सरस शरोवर माथी पन पाणी मेडविये छी सरस तो आ बधाज जे पाणी ना स्त्रोथ छे कि जे माथी पाणी आपने विपुल प्रमाण मां मड़े छे तो स्क्रीन पर आपणे चुईए सिंचाईना स्त्रोथ बंधो थी पाणी मेडविये छी आपने जिनने डेम कहिये छी नहेर कहिये छी त्यार पची कुवा द्वारा मेडविये छी सरोवर द्वारा मेडविये छी बोर्वेल द्वारा मेडविये छी नदी द्वारा मेडविये छी आब धा येना स्त्रोथ छे क पाणी मीडवी है शेंचाया पाणी क्या पिखे अंतरए पाणा पहुंचारवानी प्रकिल अने शेंचाय केवामा आवले छेंचाया फोड़ा समय पछी, जारे पाक ने जरुरिया थोई पाणी नी, त्यारे ते पाक ने आपणे पाणी पहुचाड वुजुईये, तो त्याने केवा मावशे सिंचाई अपले स्क्रीन पर जुए, सिंचाई जैनि व्याख्या आपी छे, समयांतरे खेतरमा पाणी पुरू पाडवानी क्रियाने सिंचाई केवाम आवे छे। त्यार पच्छी आवसे सिंचाई नू प्रमाण, केवी ते सिंचाई नू प्रमाण जाड़ो भूजुए, तो ए पाक उपरा धारीच छे, वधू पाणी, तो केटलाक पाको ने वधू पाणी नी जरूर या दुद्बवे छे, दाखला तरी के सेरडी, सेरडी नो जो पाक ल काप वाड़ी अथो गोराड़ू जमीन, त्या अपणने ओछू पाणी नी जरूर पड़ से, त्यार पची आवसे, स्क्रीन पर जोईए, रूतू, भधू पाणी नी जरूर याद उन्हाडा माँद भवे छे, ओछा पाणी नी जरूर याद सी आडा के चौमा साधर्मिया परमपरागत पद्धती माँ आपणे जोईशू, साउथी पेला एक वीडियो जुईए, पेला ना जमानामा लोको आट ढेकली पद्धती थी, उडे रहलू पाणी ने उपर लावता था, एक उच्छालन नो सिद्धान छे, के उच्छालन वड़े पाणी ने उपर लावा आमा आवे छे, जो वीडियो जुईए आपड़े आर इते आखी प्रक्रिया चाले, आकुर साधन चेन मुखेली जी, एक चेन वड़े चाले छे, एकला माड़े सद्धून नाम आपी दिदू छे आपड़े चेन पाम, ए जो ना जमानानी पद्धती छे, जेनू नाम छे चेन पाम, हवे आपड़े परिती एक त्रीजो अगर्णा वीदियो मांच जो जो, एक रहेंट नी रचना अपने चोई त्यानु मोडल आपणी समक्स छे, इब मोडल द्वार आपने समझी शूं कि ये पाणी कही रीते नीचे थी उपल आवा मा आवे छे, तमारी समक्स आएक मोडल मुक्यू छे में, आ मोडल मा तमें जुदा जुदा ड्रम अथवा पाणी भरवा ना जे, बोटल ना जे भाग अखै, आख़याखोछ़ चक्रे तयार करे लूझे एई चक्राने धरी साथे जोडीने एक हेंडल बना आयलूझे अहीं एक हेंडल मुक्यलूझे एनँ उपर फरी The 행ald Л. 12 अबाज्यूझे औने आज़ ना ईन्ए और की दभरवा ओडू चक्र फर से तेनी साथे शाथे फर्वाँ ना छे ए चक्र फर्तानी साथे यह एनी साथे एक धरी राखेलिए लिगभ्स तो अपने लिए इने फेराविये चे दीकनि द्रम ने तो conversation duties एन्डल द्वारा neo फेरावीर jeunes ड्रम तमारे जोवा नाचे ड्रम मां दिमें दिमें पाणी भराई छे अने एक सामे रहेली नेक मां ये पाणी पड़े छे विद्याथी मेत्रो तो आ रीते जुना जमाना लोको एक तड़ाव मां थी आ रीते पाणी मेडवता हता अवे आमसे मोट ए मोट ने आपणा केवी रेते चलावा नो छे एनो वीडियो जुई आपणे झाल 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 तो परम परागत जे आपणी सेंचाई इपत दीशे तेनी लाक्षनिकत अपन जोई लेए तो स्क्रीन पर झुईए आपणे के सेंचाई नी परम परागत रितो नी लाक्षनिकता जे मापसू अथ्वा तो मानस न उपयोग थतो हातो ए संस्ती हाती कोई प्रकाव नो खर्ज नथी आनी एक नवड़ाई पाण छे के एक ओछी कार्यक्सम धीमी छे चेललू छे पाणी नो बगार थाए गणी वार पाणी उपर आवतु होए आने ते समय केटलू पाणी वेड़ फाई जाई आउ पन थाए एटले आ एनी लाक्सनिकता छे हवे जुई आपणे त्यार पच्छी नी आधुनिक पद्धतियों त्यार आपणी पास हे जुदा जुदा प्रकार ना आधुनिक सेंचाई ना साधनों छे तो आपणे जे वापरी जे शेंचाई नी पद्धतियों मा तेमा पहली छे फूरा पद्धति फूरा पद्धति मा आ सम्दल भूमी माटे उपयोग मालेवां आवैचे जमिन सम्तल ना हॉय , هाला टेकरावाडी हॉय , डोडाववाडी हॉय धाड़वाडी हॉय , त्यारे फुवारा पद्धिजे नजे़ नोंग नकतराव न हुबनी उपयोग कर्वां आवैचे तो आ पद्ददी तमें जोई जसे तो आ फुवारा पद्दी तुनों उप्योग क्या थाए फुवारा पद्दी तुनों उप्योग मोटे भागे जे फड पाको होई चीकू छे अमबावाडी छे अथा तो जे बीजा पाको लेवा मावे पपईया छे रिंगन छे इबाव पाको नी अंदर मोटे भागे फुवारा पद्दीति नों उप्योग करवा मावे छे आ पुवारा पद्दती खुबज अगत्यानी छे एक वर्दा अंदुरूप कैश्रे काई जे आ परवतिये प्रदेसों छे त्यां पड़े नों उप्योग करवा मावे छे हवे आपड़े जुहिए टपक सिंचाई पद्दती बीजी पद्दती स्क्रीन पर आपड़े जुहिए टपक सिंचाई पद्दती पाणी ने टीपे टीपे पहुचाडवा मावे छे आ पद्धती ने अंदर पाणी नो बिलकुल बगार थतो नथी, पाणी नी अच्छत होई त्यां उप्योगी छे, जहां पाणी खुब ओछू होई, तो तेवी जगे आ पद्धती एकदम आसिद वाद रूप छे, टपक सिंचाई नी अंदर नाम प्रमानेज के टीपे टीप पाणी ने अंचाडवा मावे छे, एमा पन पाईप लगाड़ीली होई छे, जुदा जुदा खेतोरों मा जुदा जुदा एक साथे पाईप लगावेला होई सडंग, पाक अनुरूप एमा योग्य जगे आएक काणा पाड़ेला होई, जे जगे आए छोड़नू मूड अ सुदी पाणी पहुंचे छे, बीजी कोई जगे पाणी पहुंचतू नथी, एडले निंदन थाईशकतू नथी, निंदन वधारानो घास जे एए ठाईशकतू नथी, बीजू छोड़ने खातर आपनी जोरूप पड़े, ए खातर पन आपड़े आर्ज रिते, एज एनी ट पड़े आपड़े पड़े पाणी लिदूचे, कि मां अधुनिक पड़ेती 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 पन हती, और प्रमपरागत पड़ेती पन हती, तो बाकी निजे विगतों छे, अवे पचिन आपने लेशन वा अब्याज करीशू, नमस्ते. बार्मित्रो नमस्कार अपने गया एपिसोड मा प्रयोगों जोयाता ने रमकला जोयाता ने तो आजी आपने थुड़ा को धारे प्रयोगों जोये तो एकुँ प्रयोग बताओ छू ए वनस्पत्मिनों छे आप प्रयोग छे ए प्रयोग वनस्पती जारे मुडवाटे पानी सोशे से अन पर्णमा आवे इले पर्णचे इपोताना जेटलो उप्योकरी अन वधरानों प्रवाही बास्पोर सर्जन करा छे एले वनस्पत्मिनों बास्पोर सर्जन आ प्रयोग द्वारा जुरोव मुड़ा छे जो आप बल्ब छे ए बल्बनी नीचे नानी उनस्पती मुखे ली छे आनन वनस्पत्ति ने आपने सुर्य प्रकास मुखी अती उथ यह पोते पोतानी सर प्राणी राख्यो परणों पण वद्धारा नू पानी परणी द्वारा परणां ध्रोज दारा ए बल्बनी उपरावी गई पन बल्ब मा बारना निकरी सके बास्प रखरी यह पानी ना रूपय देखाये से जो बल्ब नी चारे बाजू पाणी ना टिपा देखाये अने टिपा ए प्रणा ये काडेला बास्पोर सजुन चे अहुं तमने काडी ने आखो प्रयोक बताऊ चू केवरित केरो चे ते आज ये छे ये बल्ब चे आ बल्ब चे आ वीजली नो आपने आणे ये बल्ब ने आएक नान वर्णस्पति नो छोड लीधो चे आने आ छोड ने अपने तड़का मां एक कलाँ मुक्योँ पर मुक्ती वक्ते बल्ब ने छोड नी अंदर लेलीधोतो तो इतले सुताय के बल्ब ना जे परनों छे ए वधारानों प्रवाई बारकाड अचे बास्पा स्वरूपय अन्य एबास्पा स्वरूपय अहीं एक ठूत है यू कारण के बास्पा थाई पर पच्छे अपने अलाइवा एक ठरी ठरी अपाणिना टीपा आपने जुवा मला चे तो वनस्पाति मां बास्पूर सर्जन ए प्रयोग आपने अजोयो और प्रयोग तमें जाते पन करी सको एक नानक प्याला मां के ग्लास मां माटी मां नानो छोड़ लए और आवो एक मोटो बल्ब लए और पच्छी ए बल्ब ने वनस्पाति अंदर मुकी दिया वानों बन प्रयोग प्रयोग बताओ छू जो तमारी समक्स एक मोटो बीजो आवोज बल्ब छे बतायो तो यह बल्ब छे ने एनी अंदर ती पर टंगश्टन दातो काड़ी अंदर रंगीन पानी भहरू छे और एनी अंदर आपने वड़नो नानो छोड मुको से तो यह छोड के वह तमने बताओ शू काड़ी ने कि आ छोड छे ही मूड साथे नो से इतले यह मूडिया साथे नो छोड छे जो तमने बहार काड़ी अने छोड बताओ शू तो आये निचे इना मूडिया देखाई चे ने आ मूड वालो छोड आपने आ रंगीन पानी मां मुकी यह तो सू था जमीन माथी चूसे अने परण सुधी मूखला चे प्रकांड मा थाई अने परण मा आवे चे अने ए परण यह से अने आपने कदाच कापिये तो वच्चे थी आपने रंगीन पाणी नो खबर पड़ा चे इतले वनस्पती मूड द्वारा पाणी नू सोसर्ण करे चे और सारो सोसे से अने उपर डाड़ियों ने प्रकांड ने अने परण ने पाणी अने खोर्याक्त एक एक शारो खात्र मा थी मेड़िवी नू पर पहुच आड़ा से तो मूड द्वारा आ पाणी नू के वनस्पती नो छोड यह आई आपने प्रयोग बताएव आव प्रयोग तम्य पणर करें सको चोड यह नो नत्य वड़नवाज लिए फ्रक्त मख मर्ट कपास अथ्वातों गमे तेनानो छोड लें पर मूड वालो छोड लेवानों यह ट्लो याद राखवाननौ अनने आमां रंगीन पानी भरवानौ यह रंगीन पानी वरी अन्या मूड चे यह प्रेयोक पन आपने जोयो वे आपने एक त्रीजो प्रेयोक जोई है आमारी पासे एक साधन छे आतमने आम क्यासू लखेलू छे तो क्यालीडोस्कॉप क्यालीडोस्कॉप आपने एक रमकला जेवू साधन छे अन्यमा आपने अंदर जोई है तो अंदर में बंगली ना टुकला नाख्या छे अन अंदर सू मुक्यू से उतमने रचना सम्झावा के विते बनाई हुए तो आचे ही अपने पाइप से गमेते पावडर नो डब होई अन्या बन्य बाजी तोर ना खोईले पाइप बनी जाई अन्ये पाइप नी अंदर आवा रिषान टुकडावो त्रां टुकडावो मुक्या चे आवा त्रां टुकडा मुक्यला चे अने ये के वरितम किला चे तो आ त्रन टुकड़ाओ कागलू पर लगावी और आरी ते त्रने टुकड़ाओ भ्यगा करें एटले के दरेक टुकड़ा वच्चे साथ होंशनों खुणों बनी जै आ त्री कोण थेईयो अने आ संबाजू त्री कोण थेईयो इटले बाजी वो पर आकते साथ होंशनों बनने भाजू प्लास्टिक लगाय थेए उच्छे बंगली ना के मूतीना जुदा जुदा रंगना टुकड़ाओ नाखो पले तो यह अंदर टुकड़ाओ नाखेला छे अन्ना अंदर आम जुई जुए इन फिरवता फिरवता जुए तो नवेस नवी नवी डिजायनो जुवा मड़ा छे बरुबर छे तो आरी ते तमें पर आवो केलिडोस्कोप ब प्रति बिंबो देखाई छे तो अवे आ प्रयोग जुए पछे एना जिवो बीजो एक प्रयोग बताऊ छू एमा पड़ आ जो आ ब्यारीशा छे अन्ने ब्यारीशा नी निचे में एक डिजाइन राखी से अन्ने ब्यारीशा न आपने गमे तेटला नाना मुटा करी सकी स जें नाना कर आएम एननू पच्छे आ प्रहने निचे निटी ऐएँ फिरेवी हैं थो जो अंदर नवी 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 डिजाइन देखाई छैंझे दिखाै चैन्न जो अ देखाई चैन्न धिजांज इंगें हमना आपने केलिडो स्कॉप जोय तो आएक जो रिजु ऑक्रेष पर आमाई जो साथ उसन खुन राकिये एले अंदर जुदी जुदी डिजाइन देखा से निचे अरिस आमा अंदर जोईशु तो अलग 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 डिजाइन आवा छे अन्ने ए गुणत प्रति बहिमना सिद्धान तुपर काम करा से हाँ अमा तमने एपन बताई दो क कि आमा अपने खूनों मुखिया अवेवं तमने एक नवो प्रयक बताऊ छू ए अपने उच्चालन उच्चालन इटले तमने खबर सेके साधु यंत्र अपना घर मा रसोडा मा सांसी ओई चीपियो ओई एपन साधु यंत्र छे तो इवा साधा यंत्रों कई रिते शरणता करी सकते इन उच्चालन नो सिद्धानत आपने समझाव माटे एक आउ साधन बनाव पड़े तो आ साधन में यह उचे बनाव शरण चे एक आउस्टेंड बनावी भूक लगावी और एक मापट्टी हो एक मापट्टी उपर एक एक इच ना आंतर आथ तो दस दस है कि दूअ कि एक पड़े सरां ऻचालन में आतर लाइन माच जरूरी से का इच तो आधार बिनो भार पर निये प्रेयत ना बढ़ शरा आ थर आपने काम कराशे ए आपने वजुंई अवे आने अंदर यह हुचे कि आ वह वजन छे एक सर्खा मापना छे आ वजन एने हुआ पहला छिल्ले भूकू पर मुकू छू तो सु थसे यह पोते नमी जाये छे अवे एनी सामय ना छेडा पर वूं विजू एटलाज वजन नू अने एटलाज अंतरे मुकू सु तो यह सर्खू थाई जासे एक सर्खू पाच्छो समानतर थाई जासे पर अवे एव थाए कि अन्या एक मुकू छे तो आ एक दस गुणिया एक दस गुणिया एक साथ न अने आपने आवा अंया अगर अधार बिंदु नी बाजियू मा आपने आवा लगाड़िया एक लगाड़ियू अजू बराबर संतोल ना थी थियू ब्या लगाड़ियू तो यह संतोल ना थी थिया अजू त्रण लगाड़िया तो यह संतोल ना थी थाता पछी चार लग तो यह जो सम्तुल मां छेट बिरुबर पच्छिया पांच अन्या छो तो बस अवसम्तुल थाई गई है तो आउच्चाल अन्यों सिद्धान छे कि जिटलो भार हो एटलो आपड़े प्रेत्ना करो जुए यह भार ने प्रेत्ना बढ़ यह बेज शर्खू थाए यह अहीं आ आजो यह थो भार माथ 10 एको और 60 एको साथ वरुबर साथ से 50 साथ तो शाथ तो अधना एक छे दस जे पण एनी सामे आप ने पेलाakukan थेला 10 ग्राम नद वीजा छोँग्राम न अलक छे एक छोँष तो दस गुणिया छो तो शाथ इंड अन्या पन साथ ते आरे ते सम्तु अपने उच्चालन नों सिद्धान्त काई तो उच्चालन सिद्धान्त बरोबर पार गुण्या प्रहत्न बड़ बनने सर्खूर है उपड़े यह समझावे छे अन्या उच्चालन मुझे बापड़े थारो कि आ कातर छे तो कातर मा पण जो अवच्चे अधार बिंदु छे कॉपन कापी कोपन कागळ रिक ती तो यह भार क्या वायरम जव्या अंगली थी क मापी आ कंढ ब्रहत्न बढ वायरम तो वच्चे अधार बिंदु यह फ्रहत्न बढ вр濃 आने आपर प्रथम प्रकार नुच्चालन कये अचिया. तरज्वां में ढूख पूह लिए आधार बिन्दू होई, आपर होई एक प्रयक्न बहळ रिए, आपरme प्रहय कोई पहला प्रकारनु उच्चालनसे. कर दाल वाज बो बढ़ करने दर्भारा उन्हें शूड़ी मां आपणे सूपारी शूड़ी अकापी है तो अगर फाजु आधर बिंदू वहे विजु बढ़ कर दो प्रहाथ नबर्ण फाल वच्छे जाले बार हो यह यह तरह बिजय बढ़ करने विजय प्रफानind ऊचलन व प्रकान उच्छारन उब्वसावरण में आपने वच्चे प्रयत्न बढ़कड़िया शिये एलित्री जा प्रकान उच्छारन तो आ बदे आपने उच्छालन ना सिद्धान समझ्ज्या शूत में कोविट नाइंटीन ने योग्य वर्तन करो शो शारीरिक संपर्क वगर अभिवादन करो जाहर स्थळो पर एक विजा थी ओच्छा मा उच्छू एक मीटर जिटलू शारीरिक अंतर जारो धोई ने पुना उप्योग मा लईशकार तेवा हाथे बनावेला मो ढाकन मास्क्स ने घर नी बार हो त्यारे सतत पहरी राखो आख नाक तेमेज मौने अडवानू टालो श्वशन तंतर नी स्वच्छता जालो अने ते माटे उद्रस के छीक खाती वखते मौ अने नाकने ढाको हाथ ने वारंबार साबुती बराबर धुवा अथवा सैनिटाइजर नो उप्योग करो जाहर स्थळो ए थूकू नहीं जाहर स्थळे थूकू ए दंडनीय गुनो छे वारंबार जे सपाटी ने अड़ता हो ये तेने नियमित लिते स्वच्छ तथा जन्तू रहित राखो अनिवार्य कारणों वगर प्रवास टालो जेमने COVID-19 थयो हो तेवा दर्दियो तेमनी सार संभाल राखना राओ अथवा तो COVID-19 सामे जजुमी रहे लाओने मदद करना राओ साथे बेगबाव बर्यू वर्तन न करो परन्तू सरदैता दाखो जे सामाजिक प्रसंगों टाली न शकाई तेवा होई तेमा महमानोंनी संख्या शक्के तेटली ओची राखो भीड भाडवाली जग्याई न जाओ बो मोटी संख्या मा भेगा थवानू टालो मन की बाद माननीय प्रधारमंत्री शी नरेंद्र मोदी भारत की जनता से साजा करेंगे अपने मन की बाद रविवार 28 जून सुबह 11 बजे आकाश्माणी के सभी केंद्र सभी चैनल इसे प्रसारित करेंगे एक साथ इसके अतरिक दूरदर्शन के यूटूब चैनल और प्रसार भारती के एब News on AIR पर सजीव प्रसारण लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से तो याद रखें रविवार 28 जून सुबह 11 बजे मन की बाद सामाजीक अंतर सोशल डिस्टनसिंग शामाटे जरूरी एक बिजा साथेना संपर्क ने एक दम ओचो नहिवत करीने वाईरस नो फैलाव ओचो करी शक्ये याद राखो आपनो प्रत्थिक संपर्क वाईरस ने आगल वध्वानी नवी तक आपे छे कोरोना वाईरस नो चेप लागे त्यारे प्रारंभिक लक्षणों देखाता अंदाजे बै अठवाडिया जेतलों समय लागी शक्ये छे जेती आपने जाणे अजाणे पन वाईरस ना वाःक होई शक्ये छिए घरे रेवा थी आ भईने अटका विशकाई छे घरे पड एक बिजा थी शक्ति हो तो दूर बैस्वू बपोर ना के साजना समय आडोशी पाडोशियों साथे भेगा न थोओ कउटुम्बिक के पडोशियों साथे सहू जमन के नास्तापडिना आयोजन न करवा घरे थी काम करो घर काम करो निया मलेला समय नों सर्जनात्मक के परिवार साथे ना सम्बंधों ने मजबूत करवा सदूप्योग करो आपना सवनू सामाजी कंतरज आपन्या वाईरस थी बचावशें जान है तो जहान है नमस्कार विद्यार्थी मित्रो अगव आपड़े रसानिक द्यानना जेकेपण भाग एक नो भ्यासक्रम छे ये अभ्यासक्रमना प्रथम एकमनी अंदर अत्या सुदीना त्रोन लेक्चेर मा आपड़े जे बिविद बाबतो विशे अभ्यास करी चुक्या छिए एना थी आपड़े आगड़ एक स्टेप अने एना पच्छीनु बिजी एक स्टेप आगड़ वदी अने आ एकमने अहीं आ एपिसोड नी अंदर आ लेक्चेर मा आपड़े एने पमिविद आप करी सुँ पित्रो सो प्रथम फरी याद कराविदो तो अगवना लेक्चेर मा आपड़े छिल्ले कोई पन संयोजन मा रहेला जेते तत्वानु दर्ती टकावार प्रमान कहीरी दे नक्की करवामा आवे छे अने जुदा जुदा संयोजन मा तत्वना दर्थी टकावा प्रमान समान छे के नी ए प्रमान सुचक सुत्रव पर्थी गेरिते जानी शकाये छे एना इसे थोड़ीक मायती मेडवियती तो आजी मुद्धो छे ए मुद्धाने हुँ आगले जुचु अने अहीं आगर आपड़े जुवानु छे के चेते संयोजन मा आपेला तत्वना दर्थी टकावा प्रमान खबर होए तो ते संयोजननू प्रमासुचक सुत्र अने तेनू आणविय सुत्र कैरिते नक्की करिशका तो मित्रों सव प्रथ महीं ट्याली टॉप पर आपड़े ज्यान मा लईये छे के प्रमासुचक सुत्र कोने कैसु तो संयोजनन मा रहेला जुदा जुदा परमान ओनी पून संख्यानो सराल गुणोत्तर अटले प्रमासुचक सुत्र जारे संयोजनना अणुमा रहेला जुदा प्रकार ना परमानोनी निश्चित अतो चोक्का संख्या दर्शावतु सुत्र एदले आणविय सुत्र तारो के आपणी पासे कोई एक संयोजन छे आ संयोजन मा मुख्ये त्वे त्रोंड गटक ततो कार्बन, हाइडोजन अने क्लोरिन आवेला जे हाईडोजन नुँद टकावा प्रमाण 4.07, कार्बन नुँद लधी तकावा प्रमाण 24.47 अने क्लोरिन नुद लधी टकावा प्रमाण 71.65 जे तो एना पर्थी आपड़े ते सेयंजनु प्रमासुचक सुत्र अने आणवे सुत्र कै रीते तार विशक्ये छे तेने आपड़े यहां गार समझी लिए तो सव प्रतम दरेक तत्वना दर्थी जे टकावा प्रमाण आपेला चे तेने तत्वना परमाण यहां दर वड़े बागी नाके हाइडोजनु परमाण यहां दर एक कार्बनु परमाण यहां दर बार क्लोरी नुप परमाण यहां 25.5 वड़े बागी नाके इला आपने साप सापेक्स मूल संख्या प्राप्त दसे आ सापेक्स मूल संख्या उपर थी ते तत्वों ना सादव मूल गुणत्तर जो जानवो होय चीते सेजन माटे तो सवथी नानामा नाना जे गुणत्तर जे याग 2.021 अट्वा सवथी नानामा ना सापेक्स मूल संख्या उणा वड़े दरेक ना मूलने भागी नाख्या मावे तो आपने सादो पुण गुणत्तर मूल नोँ प्राप्त दसे यह मुझे आगर हाइड्रोजन ना बे मूल कार्बन ना एक मूल अने कलोरिन ना एक मूल प्राप्त जाए छे कि जी अगर किते मुझे पूर्ण संक्यानों सरड़ गुण तर येलेके प्रमासुचक सुत्र दर्शाव जे आव पर थी आज सेयों जन्नू प्रमासुचक सुत्र CH2Cl लखिशका येलेके कार्बन नी संक्या एक हाइडोजन नी संक्या बे क्लोरी नी संक्या एक जे दर्शाव जे कार्बान आइडोजन अने क्लोरीन ना मोलनों सादो गुण तर एक जेम बे जेम एक छे हवे प्रमासुचक सुत्र पर थी जो आपड़े आणविय सुत्र नक्की कर्वो होए तो आणविय सुत्र बराबर प्रमासुचक सुत्र गुणिया एन जा एन सागुणक जैनु मुल्य नक्की करवा माटे ते संयोजन नू मोलर दल ने ते संयोजन ना प्रमासुचक सुत्र दल वड़े भागी नाक्ये तारों क्या आपने आस्योजन नू मोलर दल खबर छे अठाणू पॉइंट छन्नू अने तेनू प्रमासुचक सुत्र पर्थी दल कार्बन नू बार हाइडोजन नू बे कौंसमा एक वता क्लोरी नू पात्रेस पॉइंट पाच सरवाव करिये प्रमासुचक सुत्र नू द तो आरे ते मता प्रमासुचक सुत्र ना दाड़ ने अहीं अगार आकिमत मा मुकी दिये जे तो एन्नू मुल्या टू मर से आ एन्नू मुल्या ब्या मुकी अने संयोजन नू आणिये सुत्र आपने नक्के करिये तो ये सुत्र मर से C2H4Cl2 तो मित्रों आ अधान परती आप नियोजन मा रहेला जेते तत्वना दर्थी टकावा प्रमाणु परती आपने तेनू प्रमाण सुचक सुत्र अने तेना परती आणविया सुत्र सड ताथी नक्की करी शक्किये छे तो मित्रों आहीं प्रमाण सुचक सुत्र अने आणविया सुत्र कैरते नक्की करवाम आवे छे तेना थी आपने मायत कार थे हवे पछी आगार बिजो पॉइंट आपने द्यान मा लेए छे अने ते छे राशानिक प्रक्रियानी तत्व योगमितिय गणत्री कैरी रिते करवाम आवे छे एने समझवा माटे सो प्रतम आपने एक राशानिक प्रक्रियाने द्यान माली है धारों के मिथेन वायू CH4 गेस नू संपूर्ण दहन करवामा हावे एलेके ओक्सिजन साथे प्रक्रिया करिये तो त्यमाथी कार्बन डायक्साइड वायू CO2 गेस अने H2O गेस प्राप्त थाई छे मिथेन ना ओक्सियन साथे ना दहनी प्रक्रियानू आ समेकरां एवू दर्सावे छे के मिथेन ओक्सियन साथे जे प्रक्रिया करे छे दे प्रक्रिया वास्तव माँ कार्बन डायक्साइड अने पाणी बर्वानी प्रक्रिया छे वे आ प्रक्रिया संपून पने साची छे तो आपने हम कई सक्ये तो आ प्रक्रिया द्रव्य संचैना नियम नू पादन करती नती द्रव्य संचैना नियम मुझब आपेली प्रक्रिया माँ बन्ने बाजुए दरेक प्रकाना प्रमावनी संख्या समान थवी जरूरी छे बनी संख्या एक छे, हाइडोजनी संख्या चार, यहागर हाइडोजनी संख्या बे छे, एटले, आएच्टो, सुत्रनी आगार, सा गुणाग बे मुकी दिये, तो अपने हम कही सक्के जिके हाइडोजन परमानी संख्या बे दू चार, हाइडोजनी संख्या चार समान थेगी जमनी बाजी जमनी बाजी शेंज नी संख्याऊ बे अने ह 2 नी अंदर गूली बे बलस बे फिले 4 तअतर तो जमनी बाजी जमनी बाजी अक्षिजन परमावनी संख्या या शमान देगी पर आपणे जो ही गे अची के राश्वानिक प्रक्रिया देर में कोईपाण तत्वाना पर्मावनो नास चतु नथी के सर्जन दतु नथी यलेके दरिक प्रकाणा पर्मावनी संख्या समानता है यलेके द्रव्य संचाय ना नियमनु पालन जाई शे आप आपतने आपणे आपणे आऄले यागाड सोल करी सक्के जे के जो ओक्सिजन ना कूल बे अने बे चार पर्माणू जमनी बाजी हो तो डाई बाजी हो पन चार पर्माणू करा माटे आपसीजन ना सुत्रनी आगाड 200 गुनाग मुगी दीए तो आ रिते आपडे आपेली राशानिक प्रक्रियानू सम्तोलन कर्यू छे तेम कही शकान। तेनी बौतिक सितिने आधारे दर्शावा जरूरी छे। प्रक्रियान अनरूप ताप्मान, दबान, उद्धिपाग प्रक्रियाने परिस्ति पन लखी शकाई छे। साधे साथे बन्ने बाजूए लेके डाबियने जमनी बाजूए प्रक्रियाको निपतनी साय। दरेक प्रकाना परमावनी संख्या समान तवी जूए। जो प्रक्रिया सम्तुलित न होय तो यने प्रथम सम्तुलित करवा माटे। दरेक प्रक्रिया सम्तुलित करी शकाई छे। हवे प्रक्रिया सम्तुलित करे पची। अगर आ प्रक्रिया ने आपने आ रिते वांची शक्तिये छे। तो मिठेन वायू ना एक मोल अगर आगर एक सवगुनक छे पने एक सवगुनक आपने लगता न थी। एक मोल ओक्सिजन वायू ना बे मोल साथे प्रक्रिया करी। अने कार्बन डाइक्सेड वायू नो एक मोल अने एच्टूो गैस ना बे मोल आपे छे तेम कही शकाई। बिजी रीते आ प्रक्रियाने वाच्वी होय। तो मिठेन नो एक अनू ओक्सिजन ना बे अनू साथे प्रक्रिया करी। कार्बन डाइक्साइड नो एक अनू अने एच्टूो नो बे अनू बनावे छे। अन्य रीते आ प्रक्रियाने ध्यानमा लिये तो एक मोल मिठेन नू ग्राम मादळ तेना मोलर दड़ बड़ा बरोय। तो मिठेन नू मोलर दड़ कार्बन नू परमाणिय दड़ बार वत्ता चार कॉंसमा हाईडोजन नू परमाणिय दड़ एक एडले सोड ग्राम तोसे। एज रीते ओक्सिजन ना एक मोल अनो नू दड़ तेना आणिय दड़ मोलर दड़ 32 ग्राम तो बे मोल नू दड़ 32 दू 64 इले उयां गर 32 गुणय यां बे ग्राम लखो जो। एज रीते कार्बन डाउक्साइड ना एक मोल नू दड़ तेना मोलर दड़ लेके आणिय दड़ जितलो था है तो एने आपड़े लख्ये चुमालिस ग्राम अने एज टो ना बे मोल एक मोल नू आणिय दड़ अत्वा एक मोल नू दड़ तेना मोलर दड़ अत्वाणिय दड़ बराबर लेके अडा ग्राम चे तो बे मोल नू अडार दो चत्रिस ग्राम तसे तो द्रव्य संचेना निय मुझा प्रक्रिय कोनो कुल जत्थो आपड़े लए तो बत्रिस दू चोंशट बत्ता सोर तो टोटल तसे चोंशट ने चो सित्तिर सित्ते ने दस एसी ग्राम जारे निपजनू कुल दढ़ अपड़े जयनमा लिये तो चोंशट चार दस अने चाने त्रोंशट ने आठ ले एसी ग्राम दढ़ प्राप्त धाईचे एदले के प्रक्रिया दर्म्यान द्रव्यनो नाश्चत तो न थी के द्रव्यनो सर्जन तो न थी हजू अपड़े आगढ़ विचारिये तो वायरूप पदार्थ स्टी पिये लेवा मावे स्टी पिले के स्टांडर्ड टेंप्रेचर एंड प्रेशर तो एक मोल वायरूप पदार्थ नूं स्टी पिये कद बाविस पॉइंट साथ लिटर रोजे एदले याँ गढ़ हूं स्टी पिये आ पदार्थ एक मोल जाथाने अनूरूप बाविसपॉइंट साथ लिटर टेंथले के मिथे नूं बाविसपॉइंट साथ लिटर कद लए हैं तो ओक्सिजन ना बे मूल जथाने अनुरूप तेनु कद बे गुणया बावीस पॉइंट साथ लिटर स्टीपे लही शकाए तो कार्बन डाइकसर नो एक मूल नो स्टीपे कद बावीस पॉइंट साथ लिटर तसे तो आरी ते प्रक्रियामा बागलेता वायरू पदार्थोने स्टीपे तेना कद साथे साक्रिने पाण तेमनी वच्चे नो सबान दर्शावी शकाए छे तो आपेलिया तत्व युगमित्य प्रक्रिया उपर थी आपड़े ते पदार्थना किटला मोल प्रक्रियामा भागले छे निपजना किटला मोल प्रक्रियानें ते उत्पन दाये छे अनुव किटला मोल प्रक्रियामा भागले छे निपजना किटला मोल प्रक्रियानें ते उत्पन दाये छे प्रक्रियानी तत्व योगमितिया गणत्री कहे चे। वे अना पर्थी मानिलों के वो प्रश्ण पुछवा मायो के 4.4 ग्राम कार्बन डायोक्साइड वायू उत्पन्न करवा माटे कितला ग्राम मिथेन अन्ने कितला मोल ओक्सिजन नी जरूर पड़ से। तो अहिए अगर सव प्रत्रम आपड़े प्रक्रिया सम्तुलित अवस्वा मा लखी। बच्छी केल्कुलेशन करिये कि 45 ग्राम कार्बन डायोक्साइड वायू उत्पन्न करवा माटे जो 60 ग्राम मिथेन नी जरूर पड़े तो 4.4 ग्राम कार्बन डायक्साइड वायू उत्पन्न करवा माटे जरूरी मिथेन नुवजन आपड़े सर्दाती सुधी शक्ये। तो जरूरी मिथेन नुवजन बराबर 4.4 गोण्या सोड भाग्या चुम्मालिस। तिये जरीते चो ऑक्सिजन ना मोल सोदवा होए तो सेम टाइप नुवजन करी शकाए कि चुम्मालिस ग्राम सी ओटू उत्पन्न करवा माटे बे मोल ओटू वायू नी जरूर पड़े छे माटे 4.4 ग्राम सी ओटू उत्पन्न करवा माटे कितला मोल ऑक्सिजन नी जरूर पड़े तो आ रिते आपड़े राशानिक प्रक्रियाना सम्तोलित सम्मेकन उपड़ थी प्रक्रियकोना जत्ता ननुप निपजनो किलो जत्तो मर से अत्वा निपजनो योग्या जत्तो मिड़ाव माटे प्रक्रिया को केटला प्रमाण मा जरूरी बनसे तेम आपड़े कही शक्किये मित्रो फरे आज प्रक्रिया नू उदान लई अने बिजी अकतेनी बाबत आपड़े समझी लिए त्यारो के मिथेन नू संपून दहन थाई अने कार्बन डायक्साइड वायू अने H2O गेस प्राप्त धायची एव आपड़े यागर दर्शायू सदे सदे आपड़े एमपण की दू के 60 ग्राम मिथेन साथे प्रक्रिया करवा माटे 64 ग्राम उक्सिजन नी जरूर पड़ी अने 45 ग्राम कार्बन डायक्साइड वायू अने 24 ग्राम एच्टो उत्पन्न थाया विजरी ते कहिए तो एक मोल मिथेन साथे बैं मोल ऑक्सिजन नी प्रक्रिया थे अने एक मोल कार्बन डायक्साइड अने बैं मोल एच्टो उत्पन्न थाय शे तारो के अहिए अगर प्रक्रिया माँ बाग लेता मिथेन अने ऑक्सिजन पई की कोई एक प्रक्रियक नू प्रमार वधारे लिए शे दाखा तरीके ते लेवा मायू 32 ग्राम मिथेन एने सापेक्स ओक्सिजन मात्र 22 ग्राम मिथे लेवा मायू छे तो हवे आपड़े जोवानू छे के मिथेन अने ऑक्सिजन ना अनुक्रमे 32 ग्राम दाड लेई अने प्रक्रिया करवा मावे छे तो कार्बन डायक साइड कितला उत्पना जसे तो मिथेन ना 100 ग्राम सामे ओक्सिजन ना 64 ग्राम नी जरू पड़े छे लेगे चार गणा दड़नी जरू पड़े छे तो अहीं 32 ग्राम मिथेन निया नरोप अक्सिजन नो दाड चार गणा हो जुए पन वास्तामा अक्सिजन नो दाड ओचू छे बिजीर दे कहिए तो मिथेन ना 2 मोल प्रक्रिया मा भाग लेचे तो साधे साधे ओक्सिजन ना केता मोल प्रक्रिया मा भाग लेचे तो यहां अगर ओक्सिजन ना 1 मोल प्रक्रिया मा भाग लेचे प्रक्रिया नी तत्वल योग मितियता दर्शावे छे आतो सम्तलित समिकरन दर्शावे छे कि एक मोल मितियन साथे प्रक्रिया करवा माटे बे मोल ओक्सिजन नी जरू पड़े छे तो अहीं तो आपड़े मिठेन ना बेया मोल लिदा छे तो या गड़ अक्सिजन ना मोल तेने सापेक्स ओछा छे तो अवी परिसिद्य मा जारे कोई एक प्रक्रियक नो वदू जथो लेवा मावेलो होई तो प्रक्रिया वदू जत्थामा लिदेला प्रक्रियक प्रमाने न थता ओछा जत्थामा लिदेला प्रक्रियक प्रमाने थसे इतले के अहीं आगर एक मोल ओक्सिजन अत्वा 32 ग्राम ओक्सिजन ने अंदरो प्रक्रिया थसे इतले के निपजनू प्रमान किटलू मड़ से ते नक्य करवानों काम अहिया गण ओक्सिजन करे छे इतले ओक्सिजन ने सिमित प्रक्रियक अथवा तो लिमिटिंग रियेजन तरीक्या पड़े उडखावी सु तो रासानिक प्रक्रिया मा जे प्रक्रियक नो सवती ओछो जत्तो निपजनो जत्तो नक्य करवा मा अगत्यनों भाग बजवे छे तेने सिमित प्रक्रियक तरीके ओड़खावा मा आले छे तो आपेली प्रक्रिया माटे आ किसा मा ओक्सिजन सिमित प्रक्रियक तसे प्रण आम में अवे जो आपड़े किल्कुलेशन करवू हो है तो हैं हैं गई सकते कि बज़ा ओक्सिजन यदिकि एक मॉल ओक्सिजन प्रक्रियामा भाग लेशे तो एना थी अर्दा मोल यहां प्रक्रियानी तत्वे युगमित्य अनुसार मिठेन वप्रा छे एडले एक मोल सामें एक मोल मिठेन प्रक्रियामा वप्रा छे अना अर्दा मोल एक मोल सामें मिठेन ना किला मोल प्रक्रियामा वप्रा छे तो एक ना अर्दा अपने कले यह जे बेना अर्दा नथी करवाना तो एक मोल ना अर्दा है जीरो पॉइंट पांच मोल प्रक्रियामा वप्रा छे प्रक्रिया माँ प्रक्रिया कर्याव घर नो बाकी रहे से त्यारे अक्सिजन बदोच बप्राई देशे बिजी पापत आपड़े जुई है तो बे मोल अक्सिजन ने अनुरूप एक मोल कार्बन डाक्साइड मढ़ो तो एक मोल अक्सिजन ने अनुरूप कार्बन डाक्साइड पॉइंट पांच मोल उत्पन्न दसे इडले के बावीस ग्राम कार्बन डाक्साइड उत्पन्न था है सामें H2O एक मोल इलेके अडार ग्राम उत्पन्न तसे आम सिमीत प्रक्रियक वडे निपजनों कितलो जथो प्राप्त दसे ते आपडे तत्विया योगमितिया गणात्रे उपर थी सर ताथी नक्की करी शक्ये चे हवे मित्रों बिजी बाबत यहांगर द्यानमा लेए जे गणी वखत एव पन बने जे के राशानिक प्रक्रिया मा भाग लेतो प्रक्रियक द्रावण स्वरूप मा होए तो द्रावण स्वरूप मा प्रक्रियक प्रक्रिया मा भाग लेतो जोवा मले जे तो आई परसिदिमा ते प्रक्रियक नो जत्थो द्रावण मा केतलो छे? ये दर्शाव जरुवी छे जने द्रावण नी सांद्रता तरीके ओडख्वा मा आवे छे इले के जारे राशानिक प्रक्रिया मा भाग लेता प्रक्रियको द्रावण स्वरुप मा होए तो आ प्रक्रियको नो जत्थो ते द्रावण नी सांद्रता द्वारा निर्देशी ठता होए छे अने द्रावण नी सांद्रता अलग-अलग पद्धती द्वारा तो अलग-अलग रिते दर्शावी शकाई छे अने द्रावण नी सांद्रता मुख्यत्वे द्रावणा कदुपर आदारित होई शके छे तो अहीं सो प्रतम दर्व परादारी द्रावनी सांदरता दर्शाव माटे नीजे अलग-अलग पद्ध दीछे एमाने पहली पद्ध देनी वाद करिये तो एचे दर्व टकावारी बिजीरी दे कहिये तो परसंटेज डेबल्यू बाई डेबल्यू इटले के उधां तेरीके यहां लेए धारोक क्या पड़ी पासे 500 ग्राम एने वाएचिनू जेलिय द्रावण छे अने आ जेलिय द्रावण 500 ग्राम एने वाचिनू जेलिय द्रावण दारोक के 20 ग्राम एने वाएच दरावे छे तो प्रश्ण यह था है कि आ द्रावण मा एने वाच द्रावे पदार्थनू टकावार प्रमा दर्थी कितलू हो से तो अहिए अगर एने वाच नू टकावार प्रमा आपने जो सूध होय लेके परसंटेज डेवलिव बाई डेवलिव आपने सूध वा होय तो द्रावे नूदार 20 ग्राम गोणिया 100 भाग्या द्रावण नूदार 500 लिये तेना पर्थी आपने एने वाच नी जेते द्रावण मा द टकावारी केटली छे ते आपने जानवा मण से मित्रो अहीं एक अगत्यनी भाबत द्यानमा ले लिये छे के जारे द्रावण सब्द बोलिये छे त्यारे अगव आज एकम नी अंदर आपने जोई गया चिये ते मुझा बै के ते थी वधारे सुद्ध पदार्थोंने बेगा करवा थी बन्तू एकरूप मिशन जेने द्रावण केवाई तो आरीते एकरूप जे मिशन बन्यू एने आपने समांग मिशन पना अगर और की चुक्या चिये जेने बिजया स्वध मां द्रावण पन आपने नाम आपी चुक्या चिये जोग कोई पदार्तोंनू द्रावण पाणीमा बनावं माँ तो तेने जलीय द्रावण केवाई साथे साथे द्रावण नी अंदर जो बे गटक आवेला होए तो तेने बाइनरी द्रावण केवाई चे जो द्रावण नी अंदर त्रोन गटक पदार्थों आवेला होए तो एने ट्राइमरी द्रावण तरीकी ओडखवामा आवे चे पन कुई पन प्रकाना द्रावनी अंदर एक गटक पदार्थ हमेशा द्रावक तरीके होई छे अने अन्य गटक पदार्थ अथ्वा पदार्थो ए द्राव्य स्वरूपे होई छे तो आप अबबत आपने खास कारजी पूरवक याद राखी देशू एकज गटक पदार्थ द्रावक तरीके होई चारे अन्य गटक पदार अथ्वा पदार्थो द्राव्य स्वरूपे होई छे इले द्रावक वत्ताтаки द्राविये द्रावण बनेशे यह हुं किया हुआ है तो मित्रों ऊहीं धड़ टकावारी अथा परशंदे डव्लीव बाई डेबियू जारैंप्ने नक्की करेशे यहुआरैं आपने पासे द्रावन नू दढ अने तेमारेला द्रावयनू दढ जो से तो आपने सर ताथी परसंटे W by W आरेते सुधी सक्किये बिची यहां करें कगत्चेनी बाबा ध्यान मले लिए के द्रावन नू दढ वास्तवमा द्रावक अने द्रावयना दढ ना सर्वाडा बराबर होचे लेके द्रावक नू दढ अने द्रावयनू दढ बन्ने नो सर्वाडो करो एले द्रावन नू कूल दढ पराप्त ताए तो मित्रो आ रित्या आपणे द्रावण मा द्रावड देला पदार्थ नी दःथी टकावारी नी गणतरी द्यानमाली जी आनो द्रोण बार मा पण फरी पाचो उप्योग आउसेछ इड़ले आ जे सुत्र छे, और आनो जे कॉंसेप्ट छे यह हैं आपड़े बराबर ध्यान मर लेशू। हवे पछी आवे छे बिजहा नंबरे जैनरी नाम छे मोलालीटी मोलालीटी सब्धबनो अर्थ अठा तो मोलालीटी नी व्याख्या अशू थाय तो मोलालिटी नी व्यक्ष्यारित आपड़ी आपी सक्ये छे के एक किलोग्राम द्रावकमा द्राव्य थता पदार्थनी मोल संख्याने द्रावनी मोलालिटी कहे छे इल्ले के मोलालिटी जो नकी करवी होए तो द्राव्य नो जत्तो मोल मा लेव पड़े औने द्रावक नू वजन ग्राम मा लेव पड़े तो अना परथी आपड़े हम कई सक्के के molality जने दर्शा मटेनी संग्न्याचे small m molality बराबर द्राव्यना मोल भाग्या द्रावक नू वजन अत्वा द्रावक नू दर किलोग्राम एकम्मा तो आ रित्या आपड़े द्रावन नी मोलालिटी नक्की करी शक्किये छे हवेना मट आपड़ेक उधान लेए धारोके 2.5 किलोग्राम पाणी मा चार ग्राम एने ओएच द्राव्य करे हो छे माटे आ द्रावन नी मोलालिटी बराबर द्राव्य ना मोल इलेके एने ओच ना मोल भाग्या द्रावक नू द्राव्य नू द्राव्य नू द्राव्य किलोग्राम मा लेवू पड़े हवे आज शुत्र चेने आपड़े मोडिफाइर करिये तो कोई पन द्राव्य नू द्राव्य ना मोल बराबर तेनू दढ भाग्या आणिव दल्ली ये छे तो इहागार द्राव्य नं मोल बराबर द्राव्य नू दढ ग्राम मा ले तेने द्रावियाना आणविया दड़ वड़े भागी नाकोईले मोल थेग्या कोणिया एक भाग्या द्रावकनु दड़ आ रिते आपड़े सुत्र लिये तो अहिया अगर मोला रिते आपने जानवा मर से बिजी पापत अहिया अगर जुईये तो आज सुत्र मा मोला रिते नक्की करती वकते जो द्रावकनु दड़ किलो ग्राम मा न होए तो उपर हजार वड़े गुणी अने द्रावकनु दड़ ग्राम मा पनले शकाए तो अहिया अगर एने वेचनु दड़ चार ग्राम मुकी एने वेचनु आणविया दड़ चालिस लई अने एच्टु अलके द्रावकनु दड़ बे पॉइंट पांच लई ये तो आ रिते द्रावननी मोला लिटी नी खनत्री आपने सड़ ताथी करी शक्क्ये छे तो मित्रो आ रिते जारे द्रावननी मोला लिटी गणवाम आवेचे तो अहिया गडिक विजुदान लईने एवपन समझाई सका है के टू मोलल अने वेचनु जलिया द्रावन नो अर्थ एवधा है के एक किलो ग्राम पानी मा बे मोल अने वेच द्राविया थयो छे तो आ रिते आपडे द्रावननी मोला लिटी जो जानता हुए तेना परती द्रावक नो दाड केटलू लिदु छे ते पण जाने शक आए चे द्रावननी मोला लिटीने द्रावक नी दाड केटलू लिवामा अवेला ।ो धे पणा आपडे नक्की करी शक्किये शे तो मित्रो आ रिते मोलालिटी ने आपड़े द्यानमा लेशू हवे एक बिजु उदान यहां गर द्यानमा लेएशे मान्जिलो के 20% W by W एने वेच नू जलिय द्रावाण लेवामा आवेशे तो आ द्रावण ने मोलालिटी कितली ही दोसे तो अहिए अगर अपड़े मोलालिटी ने घ्रत्री करवा माटे प्रथम अहिए द्याना प्येदो 20% W by W एने वेच ना द्रावण वर्शू धाए के 100 ग्राम द्रावण मा 20 ग्राम एने वेच द्रावय थयो चे 100 ग्राम द्रावण मा 20 ग्राम एने वेच चे माटे द्रावक नू दाड एनसी ग्राम थे ग्यों तो मोलालेटी बराबर द्रावय नू दाड 20 ग्राम एने वेच बाग्या तेनू आणविय दाड 40 ग्रावक नू दाड एनसी ग्राम मा थे ग्यों तो एने उपर अजार वडे गोणी नाखे ले किलोग्राम मा थे ग्यों तो आ रिते आपडे आपडे आ द्रावन नी मोलालेटी नी गणतरी करी शक्किये चे तो मित्रो द्रावन ना परसंटे डेबली बाडेबली लगके दर्थी टका खबर होये तेना परती मोलालेटी सुचिते का है अने मोलालेटी उपरती दर्थी टका पण आपडे नक्की करी शक्किये चे आउपराण आज एक्जाम्पल मा आगल आपडे त्रिजा प्रकाने गणतरी ज्यानमा लेए जे अने एनो नाम छे मोल आउंश आउंश इले बाग हमना जे उदान लेगा है एने जबात करो तो 20 परसंटेज डबल्यो बाइ डबल्यो एने वह ना जलिय द्रावण नो आर्थ आपडे एवो काडे हो के 100 ग्राम द्रावण मा 20 ग्राम एने वह चे इटले के 100 ग्राम पाणी मा 20 ग्राम द्रावण एटले के न आ वह च द्रावण थे ओ इटले 100 ग्राम एज ट्रावण अने 20 ग्राम एने वह च द्रावण छे परिणाम सरूप जो मारे H2O ना मोल इलके द्रावण ना मोल सुद्वा होए तो एसी बाग्या अडार करूं काणके दल बाग्या आणिविया दा अथो मोलर दा एज रिते एने वह च ना मोल बराबर मने प्राप्त दसे 20 एनुदर बाग्या मोलर दा अथो आणिये दा आरी ते द्रावण मारेला H2O यलके द्रावण ना मोल अने द्रावण ना मोल मली गया माटे द्रावण ना कूल मोल जो आपड़े सुधवा हो है तो द्रावण ना कूल मोल बराबर द्रावक ना मोल वत्त द्रावण ना मोल यलके द्रावक ने द्रावण ना मोलनो सरवाडों करवो पड़े तुमित्रो अहीं द्रावन ना कूल मोल मा द्रावक ना मोल नो हिस्सो ये लेके भाग केटलो अथ्वा द्राव्य ना मोल नो भाग केटलो येने केवा है मोल हौश इदले के जो अपड़े कोई द्रावन मा रहेला द्रावक ना मोल ने केपिडल एन अने द्रावन ना मोल ने स्मॉल एन द्वारा दरसाविये तो द्रावन ना कूल मोल बराबर दसे केपिडल एन प्लस स्मॉल एन तेना पर्थी जो आपड़े द्रावक ना मोल आउंस X1 सुधवा होए तो जेते गटक ना मोल आउंस अगर आपड़े X1 द्रावक माटे वापने जेले के द्रावक ना मोल आउंस लिदा तो द्रावक ना मोल आउंस X1 बरावक ना मोल भाग्या कूल मोल अने ये जरी ते द्राव्य ना मोल आउंस जो आपड़े लिए तो ये तसे X2 बराबर द्रावेना मोल बाग्या कूल मोल तो आ रित्या आपड़े आ बे सुत्र अहियागर दर्शायू शक्ये तो आपेला उदाण मा एने वच अने H2O ना मोल नके करया पच्छी आज सुत्रने मदधी आपड़े जेते द्रावक H2O आने द्रावे एने वच ना मोल आउंस सुधी सके सदे सदे हियागर एक बाबात खास नौत करे देशू के द्रावाण मा रहेला द्रावक ना मोल आउंस अने द्रावे ना मोल आउंस नो सरवाणो हम्मेशा एक थतो होई चे जारे बिजी प्यवत्यान मा रहे तो द्रावक ना मोल आउंस अने द्रावे ना मोल आउंस नो गुणत्तर हम्मेशा द्रावक ना मोल भाग्या द्रावे ना मोल बराबर ततो होई चे इतले के बे गटकोना मोल आउंस नो गुणत्तर ते बे गटकोना मोल गुणत्तर बराबर होई चे एले जो यहां कर आपणे एक्स वन द्रावक माटे लेए शेले के द्रावक ना मोलाउंस भाग्या द्रावे ना मोलाउंस तो एना बराबर आपणे द्रावक ना मोल लिदा शे औने आपणे द्रावे ना मोल लिदा शे एले के द्रावक ने द्रावे ना मोल गुणोत्तर बर आब रथ से तो आरी ते मोलालिटी उपर थी जो द्रावे ना मोलांस सुध्वा होए तो पन सुधी सकाई छे दाखना तरीके तू मोलाल एने वच ना जलिया द्रावण एक्वियस एने वच ना जलिया द्रावण मा एने वच ना मोलांस सुध्वा होए तो आपड़े आरीते सुधी सक्किए तो X of nAWG लेके nAWG ना मोल ओन्स बराबर नAWG ना मोल, वेली यह अगर हूँ, नAWG लखो भाग्या, द्रावणना कोल मोल, वेली द्रावणना कोल मोल मा नAWG वत्ता द्रावक ना मोल, वेली के H2O ना मोल आर जे लखी शकाए हवे मोलालिटीव मा द्याख्यानी अंदरत कही देवाव माँचे कि 2 मोल एने वच 1 किलोग्राम पाणी माँ द्रावेजे एले कि एने वच ना मोल 2 जे बाग्यार 2 बत्ता हेज़्टो ना मोल तो 1 किलोग्राम पाणी ने तेना अन्यदार वड़े बागी नाखो अले 1,000 बाग्या अडार तो अहीं आगड़ा आपने पंचावन पॉइंट चपन मणे तो आ रिते आपड़े एने वच ना मोल आउंस नक्के करी शक्ये छे अने जो आपड़े मोल आउंस जानता होईए तेना पड़ती मोला लिटी पाण सोधी शकाए हवे पच्छी चोथा प्रकाई नी जे सांद्रता दर्शाव माटे नी रित आवे छे जैने आपड़े कहिशू मोला रिटी मित्रो एक बस्तु याँ खास ज्यानमा ले लिए द्रावन नी सांद्रता दर्शाव माटे नी जे अलग-अलग पद्यत्यों छे एमानि किटलीक पद्यति द्रावना कद्व पर आद्यारी छे जैरे किटलीक पद्यति Pराद्यारी छे तो अगउं जे आपड़े त्रोन पद्यती जोई गया ए द्रावनना दढ़ पर आधारे छे, जारे मोलारेटी ए द्रावन ना मुख्येत्वे कद उपर आधारे छे तो आज ए मोलारेटी छे, ए मोलारेटी नी व्यक्या अहिया गळ कईये तो नियत्त आप माने एक लिटर द्रावन मा द्रावे जहेला पदार्थ नी मोल संख्याने द्रावन नी मोलारेटी कईये छे तो द्रावन नी मोलारेटी नी आरेटे व्यक्या आपी शकार द्रावन नी मोलारेटी एम बराबर द्रावे ना मोल भाग्या द्रावन नो कद के जे आपड़े लेटर मा लैसु अत्वा बिजिरिते आशुत्रे नी मोडिफाइ करें लखू होए तो द्रावे नो द्रावे नो द्रावे नो कद जे आपड़े लिटर माली अने एथी एने आगण जो मोडिफाइ करें लखू होए तो द्रावे नो द्रावे नो ग्राम मा गोणिया एक जार भाग्या आण्वी यदर द्रावे नो गोणिया द्रावन नो कद मिलिटर एकम मा लै शकाए। जो आपड़ी पासे टू मोलर एने वैच नू जलिया द्रावन छे एम आपड़े कईये तो आ द्रावन नो अर्थ दसे एक लिटर द्रावन मा बे मोल एने वैच द्रावे थायो छे तो आ रिटे मोलारिटी नी जे व्याख्याचे ए व्याख्याव पर थी अपड़े आ द्रावन माटे अधगटन करी शक्ये कि धारो के वो प्रश्ण बुच्छवा मा आवे छे कि 0.5 मोलर एने वैच नू पांसो मिलीटर द्रावन बनावू होए तो पांसो मिलीटर द्रावन किटला ग्राम एने वैच द्रावतो होसे तो आ कैलकुलेशन करवा माटे अपड़े आज सुत्रन उप्योक करी अने सर्थाधी घणत्री करी शक्ये चे तो अहिया अगर आजे सुत्र जे सुत्रन उप्योक करती वकते खास आपड़े ज्यानमा लेशु के एने वैच नू आनुए दढ़ अहिया अगर आपड़े जे 40 लईए चे एमा केड़िक वकत जो विद्यार्थी भूलमा आगर जारे सप्रमानतानी घणत्री आउसे अने ए वकते तुल्यादर सुत्र मावतु अचे बाकी ने बदीज बासवत एक सरकी छे एले मोलायटे नी जग्याए सप्रमानतानी घणत्री माटेनो जे सुत्र वपरवा मावतु अचे एमा आणवियदर नी जग्या है त्या अगर तुल्यदर जे लेवा माँतु हो छे तो ए तुल्यदर भुलमा नमुके जायनों खास कारजी राखवाने बिजी भाबत द्रावननी मुलारीटी खबर होय द्रावननों कत खबर होय तो द्रावेना मुल केतला चीए पन आपड़े नक्की करिशक गेचे दाखत तरीके आ द्रावनमा एने वेचना मुल केतला चीए शोदवा होय तो आपणे सर्थ आधी कैलकुलेट करी शक्किये छे इतले मोल बराबर मोलारीटी गोणे आ द्रावन नू कल लिटर माले अने एने वहच ना मोल नू कैलकुलेशन करी शक्का है ऐने वहच नू डढ किटलू चे आ सुत्रपाँctive आपणे कैलकुलेट करी शक्कीये छे इतले जो द्रावन नू गनता अपने आपदी देली होए तो द्रावन नू गनता उपर थी द्रावननू कत पन आपणे शोधी शक्के जरके द्रावननी गनता बराबा द्रावननू खबर होए तो आपणे तेनों कद सुधी शक्किये चे तो मित्रो आ प्रमाने आपणे गंता दढ अने कद पै कि जो आपणे कद जानता होए गंता खबर होए तो दढ सुधी शक्किये चे गंता ने दढ खबर होए तो कद सुधी शक्किये चे अने जो द्रावन ना दढ विश्चे नी मायती मले तेना परती आपणे एनी मोलाइटी सुधी शक्किये चे साथे साथे परसंटे W by W पन सुधी शक्किये छे अने एना थी विशेश आपडे चेते गटक ना मोल अउंशनी पन गणत्री करी शक्किये छे अने बिजी तरब जुईये तो जो द्रावन नी गणता अने द्रावन ना दवर तो द्रावन नुकत अने एना पर्थी मोला रिटी नी घणत्री पन करी शकाये छे तो मित्रो द्रावन ना दवर तरवर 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 अत्या सुधी आ पहला एकम्नियंदर राशानिक प्रक्रियाओना संदर्मा जी तत्व युगमित्य गणत्री कहरित्य करवाओं मा आवेचे राशानिक प्रक्रियामा भाग लेता प्रक्रियको द्रावन स्वरुपमा होए तो आ प्रक्रियको नी सांदर्ता उपर थी प्रक्रियको कित्डा प्रमाण मा द्रावे थायेलाचे पचि ये दड़ना प्रमाण मा होए कि मूलना प्रमाण मा होए ते तमाम कैलकुलेशन आप्रेसर ताथी करीशक्ये छे पने खास करीने राशानिक प्रक्रियामा भाग लेता आ प्रक्रियकों ना द्रावणों नी संध्रताव पर थी, त्यमा रेलों द्रव्यन जो त्थो, येने बिजा प्रक्रियक साथे सांकडिने पर निपज कितला प्रमाल मा उत्पन्न तसे, अत्वा निपज जरुरी प्रमानमा उत्पन्न करवा माटे जेते प्रक्रियक ना द्रावन नु किटलू कज जोई से निश्य सांधरता दरावतू अत्वा तो द्रावन ना युग्य कद ने अनुरूप तेनी सांधरता किटली होई जोई आ तमाम प्रकान नी घणतरी आपड़े आ मुद्दा उपरती सर ताथी करी शक्ये छे तो मित्रो अहीं आपड़े जे एला एकम नी अंदर प्रसाण विग्णान नी केटलेक पायनी जे बाबतो जे जे संकलप नाओ जे एनो जे आपड़े अभ्यास करो जे एने वदुने वदु महावरा द्वारा अलग-अलग प्रकान प्रस्णो जे छे एनू सलुशन करी अने तमे एने वदुने वदु द्रड बनाई शक्षो कारण के जो आज एकम नी अंदर आओ ते पायने बाबतो एने आपड़े द्रड ने बनाई विए तो आगर ना एकमों मा पाण घनी जिग्याए आ बाबतो नो उप्योग अलग-अलग प्रकान प्रस्णो नी अंदर कैलकुलेशन बेस क्विश्च्ण नी अंदर थतु होई ते आरे आपने तकलेफ ना पड़े तो मित्रो आई आशादे आ एकम बोन थाए छे एना जे केपण स्वाध्याईना जे प्रस्णो चे ए प्रस्णो जे छे एने पन तमे बारम बार एने प्रेक्टिस करी अने एने बदु साय रीते योग्य रीते परिक्षा माटे तैयार क माटे संपुना पड़े सजे थसो एवी अपेक्षा जे नमस्काइब